हेलो विद्यार्थियों, Suhana Free classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज रिकॉर्डिंग क्लास एक आप लोगों के लिए डाल रहे हैं, क्योंकि घर पे काम चल रहा, आप लोगों को आवाज़ दिखाई भी देख रही होगी। गुड आफ्टरनून सभी को। तो यहाँ हम बोला तो दोपहर वाली क्लास एक रिकॉर्डिंग डाल दे रहे हैं, इसमें आप लोग रीता प्रताप का देख लीजिएगा। थोड़ा सा एडजस्ट करना होगा हमको। यहाँ तक हमने रीता प्रताप को जब पढ़ाया था अगले क्लास में, तो यहाँ इसको हमने यहाँ तक पढ़ा दिया था। आगे आप लोग वीडियो देख लीजिएगा। तो हमको स्तंभ शीर्ष के विभिन्न अंग को पढ़ाना था, जो स्तंभ शीर्ष के प्रति विभिन्न अंग होते उनको पढ़ाना था। बिना माठा हुआ नीचे के नीचे का बुनियादी पत्थर जिसके ऊपर स्तंभ इष्ट खड़ी की गई है, इसके चौ, चौकोर छेद छेद में स्तंभ का कुछ भाग बैठाया गया था। तो स्तंभ यष्टि है जो पूर्ण घट जिस जिसमें बड़ा और प्रफुल्लित पद्मकोश होता है, जिसकी पंखुड़ियाँ बाहर की ओर लहरा रही होती है। ये सब आपके क्या हैं, स्तंभ के विभिन्न अंग हो जाते हैं। चौथा होता है गोल अंड या चौकी। क्या होता है? गोल अंड या चौकी जो दिग दिग्मंडल की आकृति की हो, इस पर चार क्या किया गया है, चार महा अजाने पशु और चार छोटे चक्र अंकित किए गए हैं। चार सिंह पीठ सटाए हुए उकड़ू बैठे हुए हैं। तो महाचक्र इसमें चक्र का पूर्ण पुनर्निर्मित रूप दर्शित होता है। थोड़ा सा पीछे तो दर्शित होता है। तो यहाँ पे आवाज़ होने लगी थी, हमने सोचा कि थोड़ा सा बंद है तो पढ़ा दे। देखते हैं चार सिंह पीठे सटाए हुए उकड़ू बैठे हुए थे। महाचक्र जिसमें चक्र का पुनर्निर्मित रूप दर्शित है। उपरोक्त छह अंगों में पूर्वकालीन परंपरा जैसे ऋग्वेद के समय मिलती है। ये जो यहाँ पे ऐसी पूर्वकालीन परंपरा है जैसे ऋग्वेद के समय मिलती है, ऐसा यहाँ पे बताया गया है। तो मौर्यकालीन प्रस्तर कलाकृतियाँ हैं। तो मौर्यकालीन प्रस्तर कलाकृतियों में आपको फिर से आगे तक देखना है। तो यहाँ पे आगे देखते हैं मौर्यकालीन प्रस्तर कलाकृतियाँ। थोड़ा सा एडजस्ट करना होता हमको, उधर से आवाज़ आ रही थी तो दूसरे रूम में आए हैं, इसीलिए इधर उधर थोड़ा सा आवाज़ हमारी इधर उधर हो रही होगी। तो मौर्यकालीन प्रस्तर कलाकृतियों में क्या होता है, तो भारत के विभिन्न प्रांतों में मौर्यकालीन अन्य प्रस्तर कलाकृतियाँ मिलती हैं, जिनमें प्रमुख रूप से उड़ीसा, उड़ीसा के में जो धौली, धौली मौर्यकालीन से संबंध, धौली हाथी आता है तो कौन, जो धौली हाथी मौर्यकालीन से एक प्रश्न ही बनता है आपका ना। तो यहाँ पे चट्टान में उत्कीर्ण हाथी जो बोध गया में ब्रजा आसन, जैसे ब्रजा आसन बेसनगर से प्राप्त, फिर क्या है यहाँ पे बेसनगर से प्राप्त दो स्तंभ शीर्ष और उत्तर प्रदेश के देहरादून में स्तोक में कालसी शिला प्रज्ञापन के साथ उत्कीर्णन हाथी के रेखांकन है। ये सब आपके कलाकृतियाँ मौर्यकालीन ना। बोध गया का ब्रजासन, बोध गया में एक बलुए पत्थर का ब्रजासन पाया गया है। बलुआ पत्थर का क्या है? ब्रजासन, जिस पर मौर्यकालीन ओपदार पालिश मुख्य विशेषता होती है। चौकोर आसन का तल तराशे गए तिकोने, ये सब तो उसकी अगली किनारी हंस और मुचकुंद पुष्पों से अलंकृत है। हंस तथा क्या है, यहाँ पे जो ब्रजासन में पाया गया है मुचकुंद जो है पुष्पों से अलंकृत है, हंस के साथ मुचकुंद अगली अग्रिम। यही डिजाइन अशोक के सांची वाले स्तंभ के जो शीर्ष का घेरा होता है उसमें दर्शित किया गया है। घेरा में यही आकृति को दर्शित किया गया है। बौद्ध साहित्य में उल्लेख में गौतम बुद्ध ने जिस वज्रासन बैठकर बुद्धिस्ट जो जैसे कहते हैं ब्रजासन में बैठ गए तो उसके बुद्धिस्ट को प्राप्त किए थे, वही आपके आगे चलकर सम्राट अशोक ने उसी ब्रजासन के ऊपर बोधि वृक्ष का निर्माण कराया था। जैसे वहाँ पे जो उसी बोधि वृक्ष जिस, जिसके ध्वस्त हो जाने के बाद भी कालांतर में उसी ब्रजासन पर प्रथम शताब्दी में मंदिर का निर्माण हुआ है। कनिंघम द्वारा उत्खनन कराए जाने पर इसमें अवशेष प्राप्त हुए हैं। अब धौली चट्टान का हाथी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न ही यहाँ से बनता है। उड़ीसा के पुरी जिले के अंतर्गत कहाँ पे धौली चट्टान से हाथी, उड़ीसा के पुरी जिले के अंतर्गत धौली नामक स्थान पर एक चट्टान पर अशोक का शिलालेख उत्कीर्ण किया गया है। उड़ीसा के जो है धौली नामक जिले के अंतर्गत, पुरी जिले के अंतर्गत, पुरी जिले के इसी चट्टान के अग्रभाग में विशाल का हाथी, आगे भाग में जैसे आप लोगों वहाँ उसको देखा है, जो मौर्यकालीन मूर्तिकला का उत्तम उदाहरण, सबसे उत्तम उदाहरण, हाथी का संपूर्ण शरीर बलिष्ठ और समानुपातित, देखने से ऐसा जान पड़ता है हाथी चट्टान के अंदर से बाहर आ रहा। ऐसा देखते का नहीं, जैसा बनाया गया है कि जैसे द्वार से कोई आदमी बाहर आता है उसी तरह चट्टान से। कालसी शिला प्रज्ञापन का हाथी, अब देख कालसी शिला प्रज्ञापन का हाथी है। कालसी की चट्टान से हाथी का केवल रेखांकन उकेरा गया, जिसके पैरों के बीच ब्राह्मी लिपि के लेख, जो क्या क्या है अशोककालीन ब्राह्मी लिपि के लेख हैं, उसके ये जो कालसी वाला हाथी उसके पैरों के बीच कालसी के लेख उत्कीर्ण हैं जो आपके ब्राह्मी, जिसमें लिखा है क्या, जब ये गज गजमते आएगा, गजमते यानी सर्वश्रेष्ठ हाथी वाला, गजमते यानी सर्वश्रेष्ठ हाथी के, तो ये आपके कालसी वाले चट्टान से। तो विद्वानों का मानता है यह श्रेष्ठ हाथी का हाथी बुद्ध का प्रतीक होता है। हाथी जिसमें उनकी माता महादेव माया देवी के स्वप्न, माया देवी के स्वप्न भरोसा मिला है ना, तो इसमें क्या है, उनकी माता माया देवी ने स्वप्न में आकाश को प्रकट होकर अपनी दाईं कुरु में क्या हो समाते देखा था। अब धौली का हाथी भी इसी कारण उत्कीर्ण किया गया है।
जो धौली का हाथी है, इसी कारण उत्तीर्ण किया गया है। तो यहाँ पे हम आते हैं फिर बेसनगर का जो स्तंभ शीर्ष है, ये तो कालसी का हो गया, उधर आपने देखा धौली वाला। तो द्वितीय तृतीय शताब्दी में ये जो है बेसनगर का तृतीय शताब्दी ईसा पूर्व दो स्तंभ शीर्ष मध्य प्रदेश के बेसनगर नामक स्थान से, कहाँ से? तृतीय शताब्दी, तीसरी वाली शताब्दी में मध्य प्रदेश के बेसनगर में, जो इसमें उधर उड़ीसा वाले में था, पुरी वाले में, इधर आपके कल्प सूत्र के आ, में है। क्या है? कल्प सूत्र के रूप में है। दो, दूसरा ताड़पत्री पत्रों तथा वहाँ पे ब्राह्मी लिपि था, आपने देखा है ना, यहाँ पे ताड़पत्री पत्तों पर फलों के रूप में उकेरा गया। कल्प वृक्ष में वस्त्राभूषणों को लटकते हुए एवं उसके सिक्कों से भरे थैले को कल्प वृक्ष क्या है? मानव जैसे कि इसमें हर इच्छा पूर्ण करने वाला है ना, तो सिक्कों से भरे हुए दर्शाया गया। कल्प वृक्ष संघर्ष स्तंभ शीर्ष कोलकाता में भारतीय जो ये था ये वाला बेसनगर वाला, कोलकाता में भारतीय संग्रहालय में प्रदर्शित किया गया। ताड़ वृक्ष जो है स्तंभ शीर्ष पवाया तथा दूसरा कौशाम्बी की टीटर मनहाई नामक गांव में प्राप्त होता। वर्तमान में इलाहाबाद विश्वविद्यालय के प्राचीन इतिहास संस्कृत और पूरा जो इस समय है इलाहाबाद विश्वविद्यालय के प्राचीन इतिहास संस्कृत और पुरातत्व विभाग के संग्रहालय में ये वाला है ताड़पत्री वाला। तो यहाँ पे आते हैं यक्ष प्रतिमाएं। यक्ष प्रतिमाएं भी इसी समय है ना। यक्ष प्रतिमाएं कला की परंपरा या प्रांगण में महाकाय यक्ष प्रतिमाएं तथा होता है, जो मथुरा में, उड़ीसा, वाराणसी में, विदिशा, पाटलिपुत्र के सुपरिक्त विस्तृत में क्षेत्र में पाया जाता है दोनों। तो पत्थर से निर्मित आदम कट मूर्ति चारों ओर काट कर बनाई जाती है, जिसमें सम्मुख दर्शन की विशेषता होती है। जैसे शक्ति, परा, महापरमाण काय और प्रभ विष्णु रूप से प्रज्ञात होता है कि देवताओं की मूर्तियां हैं। इसे उल्लेखनीय अच्छी अच्छी प्रतिमाएं हैं। जैसे आपके देखते हैं मथुरा से जो परखम यक्ष मिला है, प्राप्त अच्छी की मूर्ति चौकी पर लेख लिखा है कौन सा, इसे म निभद मणिभद की संज्ञा दी गई। किसकी? म माँ माने निभद, निभद यानी जो आपके मणिभद की संज्ञा दी। मथुरा जिले के बारोद ग्राम से प्राप्त यक्ष है। मथुरा जिले में झींग नगलवा ग्राम से प्राप्त मनसा देवी अच्छी है। यहाँ मनसा देवी मथुरा के झींग नगलवा गाँव नगला गांव में। तो भरहु से मिले नोह ग्राम में प्राप्त यक्षी की मूर्ति, ये सब यक्षियाँ हैं। बेसनगर मध्य प्रदेश से प्राप्त यक्षी, जिसका स्थानीय नाम क्या है?
तेली है। भारतीय संग्रहालय जो बेसनगर से अच्छी प्राप्त है, उसका स्थानीय नाम तेली है, यह यहाँ पे संग्रहित होती है। अब देखते हैं प्राचीन वाराणसी के राजघाट से स्थान से जो त्रिमुख यक्ष भारतीय कला भवन वाराणसी में सुरक्षित है। सोपारा सोपारा में सुप्रिक में से प्राप्त यक्षी राष्ट्रीय संग्रहालय में सुरक्षित है। सोपारा वाले में उड़ीसा में शिशुपाल गढ़ में मिली एक अन्य उड़ीसा के जो शिशुपाल, ये सब अच्छी जहाँ जहाँ मिली वहाँ का। अभी छतरा में फल्गु बिहार से प्राप्त कुषाणकालीन अच्छी मूर्ति है। मेहरौली से प्राप्त अच्छी है। कुरुक्षेत्र में अमीन से प्राप्त यक्ष मूर्ति है। विदिशा में मेरू और बेतवा के संगम से प्राप्त अच्छी है। पटवा ज़िले, पटना ज़िले में दो मुही अच्छी पाई गई, सारी अच्छियों का है। अब पटना से प्राप्त यक्ष मूर्ति जिस पर लेख है, मौर्य में चमक भी है, वर्तमान में पटना संग्रहालय में पटना में है ना। तो पवाया गुजरी में महल ग्वालियर में मणिभद्र यक्षी मूर्ति है। पटना शहर में दीदारगंज से चावरधारी मोशी पाट जो मौर्य काल से संबंध रखती है। बताए है ना परखा मेज कहें या पटना से, इस पर मौर्य शैली की जब पटना संग्रहालय में सुरक्षित है। प्रतिमाओं की विशेषताएँ क्या हो जाती हैं देखते हैं। मौर्यकालीन यक्ष प्रतिमाएँ यक्ष पूजा की परंपरा पर प्रकाश डालती हैं। इस युग में लोक धर्म लोक धर्म को उजागर करती हैं। भारत में यक्ष पूजा अत्यंत प्राचीन था और सिंधु घाटी सभ्यता में मोहरों पर ऐसा दृश्यांकन होता है, जिससे तत्कालीन यक्ष पूजा का संग यही वैद यही नहीं वैदिक यक्षी का बहुत जगह है ना। थोड़ा सा देखेंगे, आज इसको पूरा करा देंगे इतना जितना है आप लोगों को, क्योंकि आज रिकॉर्डिंग क्लास ही रहेगी, ज़्यादा छोटी नहीं क्लास करेंगे इसको। तो तथा पौराणिक महाकाव्यों जैसे जैन, बौद्ध साहित्य, यक्ष परंपरा के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। जैसे अर्थबद्ध में यक्षों को पूर्वजना कहा गया है। कैसे यक्षों को पूर्वजना कहा गया? महाभारत में अड़यक व पर्व कहा गया है। वैसे विरूपाक्ष महाकाव्य यक्ष में तामुलछम कहकर यक्ष की प्रतिमा सबको अलग अलग कहा गया है ना। रामायण में यक्ष को अमर कहा गया है। यक्ष यक्षत्व मर्वत्म और जो देखिए महामयूरी ग्रंथ में देश के विभिन्न नगरों नगर देवताओं के रूप में यक्षों की सूची दी गई है। महामयूरी ग्रंथ जो है उसमें तो जो है महाभारत में ऐसा विवरण मिलता है कि पुत्र की कामना करने वाली स्त्रियाँ यक्ष पूजा के लिए जाया करती थी। इसमें महाभारत में यही परंपरा किसी न किसी रूप में आज गांव-गांव में बरम बाबा, ब्राह्मण नहीं बातें हैं। अब आप लोग जानते हैं बरम बाबा जैसे ब्रह्मा अथवा आपके जख्म जखया यक्षी के रूप में विद्यमान होता है। अब देखिए बरम बाबा नहीं हम लोग देखते हैं, कहते हैं बरम बाबा है, इनकी पूजा ऐसे तो, तो जो वर्तमान में है बात कर रहे हैं आज भारत में, ये अच्छी प्रतिमाएं आदमकट है। अगर पूछा जाएगा ये अच्छी प्रतिमाएं कैसी आदमकट है, जिसमें क्या कहा गया इसके गात अत्यंत मांसल और बलिष्ठ होते हैं।
एक मिनट। अब जो परेशानी हो गई है, कल से पढ़ाने में नहीं मिल रहा कोई चीज़ें। एक मिनट था, सॉरी। इतना दिक्कत हमको कभी नहीं होता था, कोई घर पे व्यस्तता ज़्यादा हो गई इसी वजह से पढ़ाना भी चाह रहे हैं, पढ़ा भी नहीं पा रहे हैं, सॉरी। तो यहाँ पे देखते हैं मार्शल बलिष्ठ होता है। ये चतुर्भुज क्या करते हैं, ये चतुर्मुख दर्शन के आधार पर आधार पर काट कर बनाई गई, ये पृथक रूप से खड़ी है, उनके दर्शन का प्रभाव सम्मुखीन है, मानव शिल्पी ने उसे जैसे सम्मुख दर्शन के लिए गढ़ा हुआ है, इस तरह से है ना। इनके वस्त्रों में सिर पर पगड़ी, जो सिर पर पगड़ी, कंधों पर भुजाओं पर उत्तरी, छाती से होकर कमर तक कटिबंध, घुटने के नीचे तक धोती है, ऐसा यक्षियों का पहनावा है। अब देखते हैं यहाँ पे इनके आभूषणों, कानों में कुंडल, गले में भारी कंठा, छाती पर चपटा तिकोना हार, हाथ में भुजबंद और कंगन उत्कीर्ण। ये आपके चावरधारी का वस्त्र देख लीजिएगा, जैसा जैसा पहनी है वैसे ही सभी सभी रह, रहते होंगे। तो यहाँ पे आते हैं मौर्यकालीन चमकदार पालिश, क्या है जो कंगन है, मौर्यकालीन चमकदार पालिश वाली जो है दीदारगंज से प्राप्त आदमगढ़ चावरधारी है ना, चावरधारी प्रतिमा उपरोक्त अच्छी अच्छी सुंदर सजी और नारी की उत्कृष्ट प्रमुख होती ये वाली जो आप यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा आपको, इसका ये अच्छी दीदारगंज से प्राप्त चावरधारी है। तो यहाँ पे आते हैं जो अपने मौरदार पालिश, मौर्यकालीन उपदार पालिश, सॉरी, तो यहाँ पे मौर्यकालीन उपदार पालिश का वासुदेव शरण अग्रवाल ने अपनी पुस्तक भारतीय कला में पालिश के लिए परंपरा में अनेक उदाहरण दिए हैं। इसमें जो इनकी भारतीय कला है उसमें अनेक उदाहरण दिए इनके बारे में। आपने महाभारत में एक से लगभग एक दर्जन ऐसे उदाहरण हैं जिसमें चमकदार पालिश का उल्लेख है। आप सख्त सूत्र जो पंद्रह तीन पंद्रह सोलह सल छड़ी कर सल छड़ी पूर्ववर्ती शब्दों का जो ऐसा शब्द बताया है तो सल कर और सलश्री कुरुवंती शब्दों द्वारा भांडों पर चमकदार बनाने की विधि दी गई है। किस प्रकार चिकना करके मसालों से उसे चिकना किया जाता था।
अब यहाँ पे आते हैं काले वो बर्तन, जो काले वाले वो बर्तन थे क्या है, 600 से 200 ईसा पूर्व सारे भारत में प्रागकालीन लगभग मौर्यकालीन स्थानों पर पाए गए हैं। अनुदाहरण जैसे पिपरहवा स्तूप से प्राप्त क्रिस्टल की अस्थि मंजूषा पाया गया है। किसकी पाई क्रिस्टल की पटना से मिली का, उस काल की दो ही अच्छी, जैसे दीदारगंज पटना चावरधाड़ी और लोहनीपुर पटना से तीर्थंकर का धड़, इस पर भी उपदार पालिश है। तक्षशिला के भीड़ नामक टीले के उत्खनन में प्राक मौर्य काल के दो पाषाण का वृत्त जिसमें उपदार पालिश है, उसे पता चलता है पालिश का प्रयोग मौर्य काल से ही से पूर्व तक्षशिला में होता था। क्या पता चलता है? मौर्यकालीन से पूर्व तक्षशिला से आपके होता है। मौर्यकालीन कला की विशेषताएं, विशेषताओं में इतना है ना, इतना पीडीएफ पढ़ा देते हैं आप लोगों को, क्योंकि क्लास चलना ही रही है। अब यहाँ शुंग काल शुरू हो जाएगा, लेकिन इसको पढ़ा देंगे। मौर्यकालीन विशेषताओं को देखते हैं। मौर्यकालीन में काष्ठ के स्थान पर, जो काष्ठ था लकड़ी के स्थान पर पत्थर और ईंटों का अधिक प्रयोग किया गया है। मौर्यकालीन की दूसरी विशेषता इस प्रकार के चमकदार पालिश, पाटलिपुत्र का राजप्रसाद, दीदार पाई गई चावरधाड़ी और सारनाथ से मिले शिला स्तंभ इस प्रकार के पालिश के सुंदर नमूने हैं। अब देखिए तीसरी विशेषता धर्म प्रचार भी था। इस काल में बौद्ध धर्म के चतुर्थी प्रसार के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाई गई थी। सम्राट अशोक ने बौद्ध प्रचार के राज्य भर में अनेक बौद्ध स्तूपों का निर्माण किया। स्थान स्थान पर तीस से चालीस फीट के कितना था, ये भी प्रश्न आता है। खम उस स्तंभ खड़े कराए जिस पर अशोक के धर्मलेख अंकित किया। अशोक के धर्मलेख में पशु की आकृतियों को उकेरा गया। शुंग काल, शुंग सातवाहन काल आपके होता है। कला का विकास, ठीक है, कला का विकास मौर्य काल में सम्राट अशोक ने बौद्ध स्तूप के निर्माण की जो परंपरा डाली वह शुंग सातवाहन में और अधिक विकसित हुई। मौर्य वंश का अंत करके पुष्यमित्र ने लगभग एक सौ सत्तासी ईसा पूर्व में एक नवीन राजवंश शुंग वंश की सत्ता स्थापित किया था एक सौ सत्तासी में। तो ये शुंग वंश, तो यहाँ पे देखते हैं मौर्यकालीन दृढ़ केंद्रीय सत्ता के समाप्ति के कला राजकीय नियंत्रण से मुक्त होकर जन सामान्य तक पहुंचकर लोकप्रिय हुई। इस युग में कलाकृतियां राजकीय सहयोग की अपेक्षा जन सामान्य के योगदान से निर्मित। इसमें कथानकों का वर्णन, रूपांकन, रूपांकन साथ ही स्वतंत्र मूर्तियां भी हैं। जैसे रमानाथ मिश्र का कथन है कि मौर्य युग के बाद कला का क्लासिकल युग कला का क्या हुआ था? क्लासिकल युग प्रारंभ होता है। इस युग में कला के स्थानीय देशों के स्थान पर भौगोलिक विस्तार के कारण सर्वदेशी रूप में निखरने, उभरने लगा। इसके अंतर्गत मध्य प्रदेश में भरहुत, सांची, उत्तर पूर्वी भारत में बोधगया, उड़ीसा के क्षेत्र में दक्षिणी भारत के अमरावती और नागार्जुन कोंडा, पश्चिम भारत में काले भांजा, नंदसुर, पीतलखोरा आदि स्थानों पर बौद्ध स्तूपों और बौद्ध चैत्यों का निर्माण संभव हुआ। सांची का स्तूप पढ़ा देते हैं ना, सांची का स्तूप पढ़ा देते हैं। स्थिति, अन्वेषण और संरक्षण। सांची का जो आकांश, जो अक्षांश पूछा जाता है कितना है आपके तेईस डिग्री अट्ठाईस। और देखते हैं उत्तर और देशांतर और सतहत्तर दशमलव पैंतालीस पूर्व में विदिशा से नौ किलोमीटर दूर कितना बताता है, ये वाला जरूर प्रश्न भी बनता है। विदिशा से नौ किलोमीटर पश्चिम की ओर, पश्चिम उत्तर पश्चिम की ओर मध्य रेलवे के बिना तथा भोपाल जंक्शनों के रायसेन जिले में अप्रितम बौद्ध स्मारकों तथा पुरातात्विक साक्ष्यों के आधार सांची बहुत प्रसिद्ध होता है। कितना है? सत्तर से लेकर पच्चीस याद रखेंगे, सबसे पुराना वाला होता है सबसे, इसके बाद भरहुत होता है। तो अपने अप्रितम बौद्ध स्मारकों के लिए सामग्री के लिए सांची विश्व प्रसिद्ध है। जैसे जनरल टेलर ने सांची के स्थानों को जनता का, किसने? सांची वाले को जनरल टेलर ने आकर्षित किया था। अशोक द्वारा निर्मित चौरासी स्तूपों की में सांची एक होता है, जिसमें स्तूप में एक दो तीन अवस्था में मिले हैं, जैसे सुरक्षित अवस्था में। बाकी सन अठारह सौ इक्यासी में जब पिकासो का जन्म होता है आपके, तभी ना इक्यासी में, ये वाला आप देख रहे होंगे ना, तो संरक्षण की ओर से ध्यान नहीं दिया। लेकिन जो है आपके उन्नीस सौ इक्यासी में मेजर कोल ने क्या किया था, इस कार्य की गंभीरता से लिया और तीन वर्ष के अल्पकाल में ही इसे आसपास के स्थानों पर सफाई कर कर दीवारों दरारों को भरवा कर गिरे हुए पश्चिमी दक्षिणी द्वार और भुजवेदिका तथा तीन ये तीन तो तीन तोरण द्वारों को यथास्थान प्रतिष्ठित करा दिया। इसके बाद बचे हुए कार्य को पुरातत्व महानिदेशक सर जॉन मार्शल ने पूर्ण करने का प्रयास किया। सन 1912 जब आपके किसका के के हैबर का जन्म होता है, साथ में 1919 में ये धनराज सॉरी यश धनपाल और देवकी नंदन शर्मा का जब कला भवन की स्थापना, इसी बीच जॉन मार्शल ने उसकी प्रतिमा दशा में सुधार लाया। और सन 1936 में मोहम्मद हरीश हमीद कुरैशी पहाड़ी की ढलान पर स्थित एक दो के बीच उत्खनन कराकर बौद्ध विहार के अवशेष को प्रकाश में लाए। इसके बाद यद्यपि यहाँ कोई उत्खनन कार्य नहीं हुआ, यह स्मारकों का परीक्षण संरक्षण निर्बाध गति से चलता रहा, जिसमें चारों ओर जिसमें आने वाली पीढ़ी उन्हें देखकर भारत के गौरव प्रति समृद्धशाली अतीत का परिचय प्राप्त कर सके। तो यहाँ पे फिर आते हैं सांची क्या है? उत्तरी द्वार। ये सांची का उत्तरी द्वार है आपका। यही क्लास समाप्त होगी और रिकॉर्डिंग क्लास ऐसे ही जैसे थोड़ा बहुत डालते रहेंगे, दो एक दिन आप लोग इसको देखते देखते रहेंगे और यही क्लास समाप्त होगी। आप लोगों का बहुत बहुत thank you. और जो लोग इस वीडियो को देखेंगे लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करेंगे। धन्यवाद।